किवर्मेट, जलपरी या मत्सिकन्या किसी भी नाम से पुकार लें आज यह हमारे सामने एक प्रस्ने चिन्ने की तरह खाड़ी है या यूग है तो इसका वजूद है या नहीं ये आज एक सवाल बन कर रहे गया है अगर हम यूट्यूब पर मौझूद कैई वीडियो पर नज़र डाले तो ये हमें इनके वजूद को ना मानते हुए भी सोचने पर मजबूर कर देगा क्या वाके इनका अस्तित्व है गौर तलब है कि इन जलपरी का जिक्र हमें हर देश की पौरानिक कथाओं में देखने को मिलता है तो क्या हम अब भी इस बात से इंकार कर दे कि इनका वजूद कभी था अब हमारे सामने सवाल खड़े होते हैं कि अगर इनका अस्तित्व था ही नहीं तो फिर इनकी कल्पना पाचिनकाल से कैसे की जाती रही है क्या ऐसा हो सकता है कि जिस चीज का वजूदी ना हो वो हमारी कथाओं का हिस्सा हो जाए या फिर सच्चाई कुछ और है जलपरी ऐसी जल्य जीव है जिसके सरीर का उपरी हिस्सा और विश्ला भाग मचली जैसा होता है अलिए पहले रुबरु होते हैं इनके बारे में पचलित कुछ डंत कथाओं से जो इनकी वजूद की पुष्टी करती है पौरानी कथाओं के अनुसार जलपरीया सुरीली धुन में गाना गाकर इनसानों को अपनी और आकरसित करती थी जिससे उनका ध्यान भड़क जाता था उनकी ध्वनी को सुनकर मनुस से समुद्र जाहास से पानी में कूच जाते थे कुछ ऐसी कहानिया भी प्रचलित है जिसमें जलपरिया डूपते हुए इंसानों की मदद करने के प्रयास में उनकी जान भी ले देती थी क्योंकि वह ऐसा प्रयास करने के दौरान ये भूल जाती थी कि मनुस से पानी में सास नहीं ले सकते हिंदु पारानिक कथाओ पर नजर डाले तो इनका जिक्र हमें महाभारत और भारत ये रामायन के थाईवो कमबोडियाई संस्करोनों में देखने को मिलता है थाईवों कमबोडियाई संसकरोनों में रावन की बेटी सुबर्द मचा का उल्लेग किया गया है जो की सोने की जलपरी थी महाभारत के अनुसार अरजुन की पतनी गुलूपी का भी जिक्रित किया गया है जलपरी के रूप में वो एक नाक कन्या थी जो पानी में रहती थी इसके अलावा भगवान विस्नु के मत्स अवतार का उल्लेग भी देखने को मिलता है जिनका सरीर का उपरी भाग मानव का और निशला भाग मचली जैसा था असायरिया में एक हजार इसापूर्ग मिली जलपरीयों की कहानी के बारे में कहा जाता है कि ये जलपरीयों की पहली कहानी है असाइरियन की रानी देवी अटार्गेटीस जो सेमिरमिस की मा थी एक चारवाहे से बहुत प्यार करती थी पर नाच आते हुए भी उसे अपनी प्रेमी को मौत के घाट उटानना पड़ा इस बात से वो एतनी सर्मिंदा हो गय थी कि उसने तालाब में छलांग लगा दी और एक मशली का रूप ले लेकिन जल भी उसकी कुपसूरती को छुपा नहीं पाया और इस कारण उसका आधा सरीर पहले जैसा रह गया और लीचे का हिस्सा मशली की तरह हो गया ग्रीक कहानियों में अटार्गेटिस को डेलकेटो भी माना जाता है एक मशूर ग्रीक कथा के अनुसार अलेकजंडर दग्रेट की बहन ठेसालायनिक मरने के बाद एक जलपरी बन गय थी जलपरी के रूप में दुसरा जन आने के बाद काफी समय तक जीवित रही और जब जहाज को जानी का रास्ता ले देती थी लेकिन अगर कोई उसके अनुसार जवाब नहीं देता तो वो उस जहाज को उसके सावार साहित समुद्र में डुबो देती थी अरेबियन नाइट्स ये एक हजार एक रात की कहानियों पर आधारित है इसमें कुछ कहानियों में जल अब्धूला दा फिसर्मेंड अब्धूला दा मरमें इसके मुख्य किरदार अब्धुला को पानी में साथ लेने की काबिलियत मिल जाती है और वो टेर कर पानी की भीतर दुनिया में पहुंच आता है जहाँ धन की कीमत नहीं होती अन्य अर्वियन नाइट्स की कहानियों म जलपरिया एक बहुत खास जीब हुआ करती थी जिनके आशू मुतियों में बदल जाया करते थे जिस कारण मचवारे इन्हें पकड़ने को कोशिज में लग जाते थे लेकिन वो इतनी सुरिली होती थी कि अपने गाने से मंत रमुप्त कर मचवारों को पानी के भीतर खीश लिया करती थी अगर हम आये दिन समचारों और सोचल मीडिया की खबरों पर नज़र डाले तो जलपरियों को देखे जाने के दावे समय समय पर किये जाते रहे हैं ऐसा दावा करने वालों में जावा, पाकिस्तान, बिटिस, कलोंबिया और दो कनेडियाइज घटनाओ तब को सुमार किया जा सकता है जो वेकुवर और विक्टोरिया के नज़दी की इलाखों में होई थी हाल फिल हाल में भारत के पौरबंदर के पास, मधुपुरा गाउं के पास, समुध्य तरपर एक मरी हुई जलपरी मिलने की ख़बर सोचल मीडिया में काफी च्छाई हुई थी घटनाय काफी हुई है लेकिन इन सभी में कितनी सच्छाई है ये तो कहना मुश्किल है अगर हम वैगानिक वह विशसंकों की दिष्टी से देखे तो मरमेड या जलपरी जैसी किसी भी जीव का कोई मजुद नहीं है ये से मनुश्किल द्वारा की गई एक गोरी कलपना है मनुश्किल की ये फित्रत होती है कि जब तक वो अपनी आखों से कोई चीज ना देख ले तब तक उसके होने को लेकर वो असम्मिंजस में रहता है और यदि जलपरी का वाकई कोई हजुद है तो वो एक ना एक दिन हमारे सामने जरूर आएगी तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करना बिल्कुल भी मत फिलिएगा और सब्सक्राइब अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर दीजिए इस सैनल में आपको इस तरह की और भी वीडियो देखने को मिलेगी तो मिलते हैं अब अगली वीडियो में